हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z three Android mobile phone में आप जो है accessibility button setting को आपने यूज़ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये accessibility button setting जो है कैसे काम करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, इसे सेलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी शॉर्टकट, इसे सिलेक्ट करना है। अब इसके अंदर आपको ये accessbility button का ऑप्शन मिलेगा, इसे सिलेक्ट करेंगे तो accessbility button का पेज ओपन होगा। देखिए इसमें आपको नीचे की साइड ये ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, इनका यूज मैं आपको बता देता हूँ कैसे होता है और किसके ऊपर होता है इनका यूज इन ऑप्शन का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर जो आपको समझाने के लिए कुछ ऑप्शंस के मैं यहाँ पर जो है ना शॉर्टकट बटन यहाँ पे लेने वाला हूँ, ठीक है, आपको समझाने के लिए, तभी आपको समझ में आ पाएगा। तो यहाँ पर मैं ना कुछ सेटिंग्स के यहाँ पर जो है ना ये शॉर्टकट बटन इस तरीके के यहाँ पे मैं ले रहा हूँ, ठीक है। मैं आपको समझाता हूँ फिर अभी। तो देखिए यहाँ पर जो है ये देखिए मैंने है ना ये दो ऑप्शंस या ये दो शॉर्टकट बटन मैंने ले लिए हैं, ठीक है। तो हम जो है अपनी accessibility button setting में वापस आ गए हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों आपके पूरे मोबाइल सिस्टम में ना ऐसे कुछ ऑप्शंस होते हैं जिनके इस तरीके के ये शॉर्टकट बटन होते हैं, ठीक है। तो ये जो शॉर्टकट बटन होते हैं ना, इनके ऊपर ये सेटिंग काम करती है accessibility button की, ठीक है। आप समझ में आ गया। देखिए अगर accessibility button में इसमें आपको जो ये साइज का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे तो इसमें आपका पहले से ये लार्ज पे आपका साइज पे सिलेक्टेड होगा, ठीक है। लार्ज पे या स्मॉल पे पहले से होगा। तो यहाँ पर देखिए मेरा लार्ज पे पॉइंटर लगा हुआ है तो ये बड़े हैं ये बटन, ठीक है। तो अगर मैं इसे स्मॉल पे सिलेक्ट करूंगा ना तो ये देखिए छोटे हो गए, ठीक है। इसे मैंने स्मॉल पे सिलेक्ट किया तो ये छोटे हो गए, ये देखिए, ठीक है। तो अगर आप इसे नीचे ये देखिए नीचे जो ऑप्शन है इसका अगला fade when not in use, ठीक है। जब आप इन्हें यूज नहीं करेंगे तो इनको कितना फेड रखना है, कितना धुंधला रखना है, ये यहाँ से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए पहले तो आपको ये बटन ऑन करना है, ठीक है। तो देखिए धुंधले हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए नीचे की साइड ये जो ऑप्शन देख रहे हैं ना, लाइन दे रखे हैं transparency when not in use, इसमें एक पॉइंटर में लाइन, इस लाइन में पॉइंटर है, इस पॉइंटर को आगे पीछे आप करके, ठीक है, इसे एडजस्ट कर सकते हैं कि कितना आपको इन्हें फेड रखना है, कितना इन्हें धुंधला रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये यहाँ पर मैं इतना रख लेता हूँ। तो ये सेटिंग देखिए कैसे काम करेगी। आप जब भी इन्हें यूज नहीं करेंगे ना, टच नहीं करेंगे, तो इसी तरीके से धुंधले आपको दिखाई देंगे। जब आप इन्हें टच करेंगे तब ये इनका कलर हाईलाइट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो आपके मोबाइल फोन में जो आ, काफ़ी सारे ऑप्शन होते हैं जिनके शॉर्टकट बटन इस तरीके के होते हैं, इन बटन्स के ऊपर जो है ये आपकी सेटिंग काम करती है, accessibility button setting, ठीक है ना।